Hello students, welcome to System Math. Let's start chapter number second of class8th. तो पहले इसके नाम के बारे में जान लेते हैं कि linear equation in one variable. इस चैप्टर का नाम है linear equation in one variable. तो इसका मतलब क्या है? तो देखो, कह रहा है कि लीनियर इक्वेशन क्या है? लीनियर इक्वेशन, पहली बात तो है कि इक्वेशन है, ठीक है। लीनियर, लीनियर मतलब क्या होता है? किसी भी वेरिएबल का, वेरिएबल मान लेता हूँ मैं x, तो उसकी पावर हमेशा क्या मिलेगी आप? वन मिलेगी, ठीक है। पावर क्या मिलेगी हमेशा? वन। इसके ऊपर कोई भी पावर टू थ्री फोर आपको नहीं मिलेगी, तो क्या मिलेगी हमेशा? पावर वन। तो एक वेरिएबल, वेरिएबल सर वेरिएबल क्या होता है? तो देखो वेरी को अगर मैं इसको अगर ब्रेक करता हूँ तो यहाँ तक V A R Y vary plus able, A B L E able. तो वेरी मतलब होता है चेंज, क्या होता है? चेंज, ठीक है। और क्या नाम है, एबल मीन्स क्या होता है? एबिलिटी और कैपेसिटी। एबिलिटी क्या होता है इसका मतलब? चेंज, चेंज करने की क्या हो, क्षमता हो, यानी एबिलिटी हो, अपनी वैल्यू को चेंज कर सके। तो आपने देखा होगा किसी क्वेश्चन में एक्स की वैल्यू वन आएगी, किसी में एक्स की वैल्यू फाइव आ जाएगी, किसी में एक्स की वैल्यू सेवन आ जाएगी। तो क्या कर रहा है, क्या हो रहा है, इसकी वैल्यू कंटिन्यूसली चेंज होती हुई आ रही है, या फिर इसके जो आंसर्स हैं वो अलग अलग आ रहे हैं। तो ये सब क्या है, वेरिएबल्स हैं। ये हमने, हमने चैप्टर नंबर साइंस में, सॉरी चैप्टर नंबर सेवन में भी किया था एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन के अंदर कि वेरिएबल्स क्या होते हैं, कॉन्स्टेंट्स क्या होते हैं। तो क्या है कि इसके वेरिएबल्स मतलब इसकी वैल्यू क्या हो रही है, कॉन्स्टेंटली चेंज हो रही है। तो वेरिएबल कौन कौन से हो सकते हैं? जितने भी आपके अल्फाबेट्स हैं, स्मॉल अल्फाबेट्स हैं या कैपिटल अल्फाबेट्स हैं, वो सभी भी एक टाइप से क्या है हमारे पास वेरिएबल्स हैं, ठीक है। तो ये क्या है, सभी वेरिएबल्स हैं। कितने वेरिएबल होना चाहिए? वन। तो देखो वन मतलब या, या तो ओनली एक्स हो या फिर क्या हो, खाली वाई हो, ठीक है। ये किसमें, पूरे चैप्टर में नहीं, एक क्वेश्चन के अंदर। अगर क्वेश्चन के अंदर कोई भी एक क्वेश्चन है तो उस एक क्वेश्चन में सिर्फ एक ही वेरिएबल यूज कर सकते हैं हम, दो वेरिएबल्स हम यूज नहीं कर सकते। ये हो सकता है कि अगले क्वेश्चन में एक्स, एक्स, एक्स की जगह क्या ले ले, वाई, और उसकी रिप्लेस कर सकता है, लेकिन एक साथ में दो वेरिएबल्स नहीं ले सकता। समझ में आ गई ना बात? तो ये क्या था हमारे पास वेरिएबल। अब ये वेरिएबल है तो एक ही वेरिएबल चाहिए मुझे तो, ठीक है। अब क्या होगा साथ में कांस्टेंट। अच्छा ये तो वेरिएबल को सर कांस्टेंट क्या होता है? कांस्टेंट क्या होता है? जिसकी वैल्यू चेंज नहीं होती है। कांस्टेंट क्या होता है? जिसकी वैल्यू चेंज नहीं होती है। तो किसकी वैल्यू चेंज नहीं होती है? तो जैसे काउंटिंग है वन टू थ्री ये सो ऑन, नेगेटिव वाले, फ्रैक्शन वाले, सभी ये क्या है, कांस्टेंट्स है। क्यों? वन को आप जमीन में पढ़ लो, पानी में पढ़ लो, कहीं पढ़ लो, क्या होगा, वन की वैल्यू हमेशा क्या रहेगी, यानी क्वांटिटी वन ही रहनी है। इसमें कांस्टेंट क्या रहेगी, जितने भी हमारे नंबर्स हैं वो सभी कांस्टेंट है, और जितने अल्फाबेट्स अगर मैं कह सकूँ तो सभी क्या है, वो वेरिएबल्स हैं, ठीक है। सो देखो क्या चाहिए मुझे, एक तो चाहिए मुझे वेरिएबल, अच्छा साथ में क्या है, बोल रहा है इक्वेशन। अच्छा लीनियर, लीनियर का मतलब वन पावर, तो एक्स की पावर कितनी वन है। तो देखो ये लीनियर तो है, एक वेरिएबल है वो भी ठीक है। अब क्या है इक्वेशन, इक्वेशन मतलब इक्वल्स टू में कुछ होना चाहिए, तो साथ में एक कांस्टेंट लिखोगे, क्या लिखोगे साथ में, एक कांस्टेंट, और इक्वल्स टू में क्या आएगा, जीरो, क्या आएगा इक्वल टू में जीरो, यानी याद रखना जब इक्वल टू में जीरो आएगा तब क्या बनेगी इक्वेशन, इसकी पावर वन है तो ये हो गया लीनियर, और एक ही वेरिएबल यूज कर रहा हूं तो क्या है वन वेरिएबल, तो नाम क्या हुआ इस पूरी इक्वेशन का, linear equation in one variable. This is the linear equation in one variable. समझ में आया ना, आराम से समझना है, कोई टेंशन नहीं लेनी है। दोबारा सुन लो, linear equation in one variable क्या होता है कि लीनियर मतलब वेरिएबल की पावर वन, वेरिएबल मतलब जिसकी वैल्यू चेंज हो सकती हो, साथ में कांस्टेंट है तो कांस्टेंट को जिसकी वेरिएबल जिसकी वैल्यू चेंज नहीं होगी, और इक्वेशन के लिए इक्वल टू में जीरो लगाना पड़ेगा। एक क्वेश्चन बताता हूँ, x plus x minus two equals to seven मान लेते हैं, मतलब सर ठीक है आपने कहा था कि लीनियर इक्वेशन है, ठीक है, एक कांस्टेंट भी है, बिल्कुल सही है, वन वेरिएबल है वो भी सही है, लेकिन इक्वल टू में जीरो का सेवन है, तो देखो ये सेवन लाया गया है, इसको हम क्या करेंगे, इसको हम हटा सकते हैं। कैसे आप हटाओ इसको, यहाँ से आप यहाँ ले जाओ, इसको यहाँ ले जाओ, तो कितना आ गया, इधर इधर से लेकर कितना आ गया, जीरो बच गया, तो x equals to minus nine equals to zero, ये आपका आंसर आ गया। ठीक है, ये हम इस तरह इस चीज को लेके जा सकते हैं। तो कैसे लेके जाना है वही हमें 2.1 में सीखना है। तो let's start exercise 2.1। Okay, exercise 2.1, इसमें कुछ क्वेश्चंस हैं, सोल्व the following equations. तो ये आपके क्वेश्चन 2.1 एक्सरसाइज में 12 क्वेश्चंस हैं, मतलब 12 पार्ट हैं एक क्वेश्चन के। तो इसके अंदर क्या करना आपको 12 क्वेश्चंस करने हैं। तो मैंने कुछ ऐसे पार्ट ले लिए इसके अंदर जो क्या है हम कुछ सीख, इसमें हम सीख जाएंगे कि हमें कैसे करना है। और ये सीख लिया ना तभी याद रखना 2.2 और 2.3, 4, 5 और जो 6 हमारे पास सॉरी 2.5 तक है वो हमें हम वहाँ पर कर पाएंगे। सो ध्यान से इसको करना हमको। तो देखो एक बात हमेशा समझना आप अच्छे से, क्या कि देखो जैसे ये साथ में है, यहाँ देखो सिक्स और एक्स ये साथ में दिख रहा है ना, सिक्स और एक्स, इसका मतलब समझना बीच में इनके मल्टीप्लाई का साइन है, यानी सिक्स मल्टीप्लाई एक्स, समझ में आ गया ना। ऐसे ही टू मल्टीप्लाई एक्स और नीचे है तो डिवाइड में, समझ में आ गई बात। ये माइनस और प्लस का तो आपको समझ में आ ही रखा है, ठीक है जी। अभी आपको मैं दो तरीके बताता हूँ, आप दो तरीकों से इन सबको कर सकते हो। तो पहला मैं फर्स्ट पार्ट ले रहा हूँ, x minus two equals to x minus two equals to seven. तो इसको आपको फर्स्ट पहले तरीके से कैसे करोगे, आपको करना क्या है, इसको सोल्व करने के लिए इस x की वैल्यू फाइंड करनी है। क्या करनी है, x की वैल्यू फाइंड करनी है। तो आप क्या करोगे, तो देखो आप क्या करो, इस x को अकेला रख दो, बाकी सबको हटा दो। तो कैसे हटाओगे, देखो x minus two, इसमें मैं प्लस टू और कर दूं, क्या फायदा होगा। देखो एक माइनस का टू और एक प्लस का टू, क्या हो जाएगा, जीरो बन जाएगा।
अच्छा अब अगर मैंने यहाँ प्लस टू किया तो इक्वल्स टू में यहाँ पर भी क्या करना पड़ेगा, प्लस टू। यानी आप जो भी काम करोगे इस इक्वेशन के साथ में, जो काम आप यहाँ करोगे वो काम आपको यहाँ पर भी करना पड़ेगा। अगर यहाँ प्लस कर रहे हो तो यहाँ पर प्लस करना पड़ेगा, यहाँ माइनस कर रहे हो तो यहाँ माइनस करना पड़ेगा, यहाँ डिवाइड करोगे तो यहाँ पर भी डिवाइड करना पड़ेगा। ऐसे ही उल्टा अगर यहाँ कुछ कर रहे हो तो काम यहाँ पर भी आपको करना पड़ेगा। समझ में आ गई नहीं इतनी बात? अब देखना, टू और टू में से टू गया तो बच गया जीरो, तो जीरो लिखना तो कोई मतलब ही नहीं है। सेवन प्लस टू कितना आ गया, नाइन। तो ये तो हो गया जी मेरे पास एक्स की वैल्यू आ गई ना फाइन, कितनी एक्स की एक्स की वैल्यू नाइन। वेरी इजी। अगर आपको फिर भी नहीं आया तो एक काम करो, और भी एक और आसान तरीका है और ये बहुत ज़्यादा कारगर है, ये आपको बहुत काम आएगा। क्या करो देखो, याद रखना जब यहाँ कोई नंबर माइनस में है, देखो अभी एक्स के साथ क्या माइनस में है ना, तो यहाँ जाकर क्या बन जाएगा, ये प्लस का, क्या बन जाएगा, प्लस का। दोबारा सुन लो, यहाँ किसका है, माइनस का है, यहाँ पर किसका बन जाएगा, प्लस का। तो यहाँ प्लस का बन गया तो सेवन प्लस टू कितना होता है, नाइन। तो लो जी देख लो सेम आंसर है दोनों कंडीशंस के। समझ में आई है दोनों, दोनों तरीके समझ में आए? नहीं आए हैं तो कोई बात नहीं, हम एक क्वेश्चन और करते हैं इसी टाइप का। और आप भी वीडियो, मैं यहाँ क्वेश्चन है, सेकंड क्वेश्चन है, आप वीडियो पॉज करके आप ट्राई करो, फिर देखना कि सोल्यूशन क्या निकाला गया है। ठीक है, समय निकालते हैं दोबारा से। सेकंड, ये सेकंड पार्ट है, सेकंड क्वेश्चन है y plus three equals to ten. तो देखो इसको सेम करना पड़ेगा। अब देखो ये प्लस का है तो मुझे माइनस का थ्री लेना पड़ेगा, तो y प्लस थ्री माइनस का थ्री या टेन माइनस थ्री, तो यहाँ थ्री में से थ्री गया तो जीरो और टेन में से थ्री गया तो सेवन, तो क्या आ गई वाई की वैल्यू सेवन आ गई। और अगर उस वाले तरीके से करो तो y plus three equals to ten, ये प्लस का है, यहाँ कर किसका हो जाएगा माइनस का। याद रखना प्लस का है तो माइनस का, माइनस का है तो प्लस का। टेन माइनस का थ्री, तो ten y equals to ten minus three is equal to y equals to seven. तो ये मेरे पास क्या आ गया, y की वैल्यू सेवन आ गई। समझ में आ गया होगा मेरे हिसाब से। अब हम करते हैं फोर्थ पार्ट। ठीक है, ऐसे ही आप वीडियो पोस्ट करो, पहले खुद से करो और फिर उसके बाद जो मैंने सोल्यूशन करा रखा वो देख लो, बस समझ में आ जाएगा, बहुत आसान है। और बाकी जो बचे हुए पार्ट है कर लेना, नहीं आते हैं तो कमेंट बॉक्स में डालना, मैं आपको पक्का क्वेश्चंस का सोल्यूशन करके दूंगा। तो आज अभी ये कर लेते हैं। अच्छा होता क्या, देखो सर इतने सिंपल सिंपल है, ये हार्ड है, हार्ड कुछ भी नहीं होता। मैंने कितनी बार आ, मेरे स्टूडेंट्स को मैं, मैं क्या करता हूँ बताता भी हूँ मैं स्टूडेंट्स को, बेटा हार्ड कुछ भी नहीं होता, जस्ट डाउट्स होते हैं। अब देखो यहाँ क्या है, आपको ये क्वेश्चन क्यों दिमाग खराब कर रहा है, क्योंकि आपने क्लास सेवन्थ के अंदर रेशनल नंबर फ्रैक्शंस को प्लस करना ढंग से नहीं सीखा।
चैप्टर्स है ना, इंटीजर्स भी है, रैशनल नंबर को भी प्लस करना है, nine chapter I think rational number, और आपको फ्रैक्शंस को प्लस माइनस करना आपने सीखा है, इंटीजर्स को भी सीखा है, डेसिमल्स को भी सीखा है। अगर आपने वहाँ ढंग से सीखा तो ये तो कोई और क्या करना है, कैलकुलेशन ही तो करनी है। मैंने क्या किया, प्लस माइनस ही किया है। तो क्या करो आप, अब इस क्वेश्चन को करते हैं। देखो ये फ्रैक्शंस में, तो फ्रैक्शन में करूंगा तो three by seven plus x equals to seventeen by seven. लो जी, अब क्या करो, किसको, ये एक्स तो है, इसको हटाना मुझे, तो, तो मैं इसी ये प्लस का तो माइनस वाले से क्या करूँगा, तो माइनस थ्री बाई सेवन और फिर साथ में प्लस थ्री बाई सेवन और यहाँ प्लस का एक्स। अब ये देखो ये तो था ही, एक्स्ट्रा क्या लिया मैंने, ये लिया, तो मैं इस तरफ भी इसको क्या करूँगा, माइनस ही करूँगा, तो माइनस थ्री बाई सेवन, ये तो यहाँ से जीरो बन जाएगा क्योंकि सेम है और सेम चीज़ माइनस माइनस प्लस हो तो जीरो बन जाती है। ये तो हो गया एक्स। अब यहाँ देखो, अब फ्रैक्शन एलसीएम लेना, फिर सेवनटीन में से थ्री गया तो फोर्टीन, फिर कट के कितना आ गया सेवन टू जा फोर्टीन। ये आपने किया हुआ रिड्यूस फॉर्म करते थे आप लोग, काट के छोटा लिखते थे उसको। तो क्या आंसर आ गया, एक्स की वैल्यू टू आ गई। ये आपने सारी चीज़ें की हुई हैं, नहीं की हुई हैं तो सेवन चैप्टर सेवन्थ क्लास की बुक को उठाओ और ये सब करना स्टार्ट करो ताकि आपका बेसिक क्लियर हो जाए। समझ में आ गई ये चीज़? दोबारा बता दे रहा हूँ, ये यहाँ पर क्या था, मैंने माइनस का ले लिया, ये प्लस का था तो माइनस का। समझ में क्या आ रहा है कि यहाँ प्लस है तो माइनस ले लो सेम नंबर, और अगर माइनस का तो प्लस का ले लो। जो यहाँ काम कर रहा हूँ वही काम इधर कर देना, इस तरफ कर दिया मैंने, फिर इसको सोल्व किया तो एक्स टू आ गई। अब वो दूसरे वाले तरीके से करो, दूसरे वाले तरीके से कैसे करोगे, तो देखो ये यहाँ प्लस का है, इधर आकर माइनस का हो जाएगा, सेवनटीन माइन ये seventeen by seven, seventeen minus three by seven, तो नीचे तो एलसीएम सेवन है, सेम है, तो सेवनटीन माइनस थ्री, तो कितना आ गया एक्स की वैल्यू फोर्टीन बाई सेवन, यानी कट के कितना आ गया टू, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई टू आ गई। समझ में आ रहा होगा मेरे हिसाब से, तो ये आप कर सकते हो मेरे हिसाब से, अभी कोई दिक्कत नहीं है। तो ये था हमारे पास कुछ क्वेश्चंस। अब एक दो क्वेश्चंस और हम ट्राई करते हैं। ये वाला question six x six x equals to twelve, अब तो था प्लस माइनस का, अब आ गया मल्टीप्लाई का। अगर कोई चीज यहाँ देखो मल्टीप्लाई में है तो मुझे काटने के लिए इसको सिक्स से डिवाइड करना पड़े, तो इसको भी किससे, सिक्स से डिवाइड। बताया था ना क्या रूल है, जो भी काम करोगे इक्वल्स टू के दोनों साइड होगा। इस साइड को क्या बोलते हैं, तो देखो अपने हाथ देख लो आप लोग, आप जैसे लिखते हो ना तो उसको देख लो, ये कौन साइड हो गया, लेफ्ट हैंड साइड। देखो अगर ऐसे कर रहा हूँ तो ये कौन है लेफ्ट और वो कौन है राइट हैंड साइड, तो लेफ्ट हैंड साइड देखिए राइट हैंड साइड। तो जो काम आप लेफ्ट हैंड साइड में करोगे वही राइट हैंड साइड में करना पड़ेगा, जो राइट हैंड साइड में कर रहे हो वही काम आपको लेफ्ट हैंड साइड में करना पड़ेगा। तो काटो सिक्स वन जा सिक्स, तो यहाँ बच गया ओनली एक्स सिक्स, ये रिड्यूस फॉर्म था, हमने किया था, तो सिक्स टू जा ट्वेल्व, तो आ गया आंसर टू, ये आपने किया हुआ था। अच्छा दूसरे तरीके से करते हैं, क्या है six x equals to twelve, क्या बताया मैंने, प्लस है तो माइनस में हो जाएगा, माइनस में है तो प्लस में, मल्टीप्लाई में है तो डिवाइड में हो जाएगा, डिवाइड में है तो मल्टीप्लाई में। तो देखो ये मल्टीप्लाई में इधर आकर डिवाइड में हो जाएगा, तो कैंसिल आउट हो कितना आ गया सिक्स टू जा ट्वेल्व, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई टू आ गई। बेटा आप ऐसे भी कर सकते हो, अगर मल्टीप्लाई में तो डिवाइड में, डिवाइड मतलब नीचे चला जाएगा, ठीक है, और अगर कोई चीज़ नीचे है वो कहाँ चली जाएगी, ऊपर चली जाएगी। ये काम हम एक क्वेश्चन और करते हैं, समझ में आ गया होगा मेरे हिसाब से। अभी एक दो एक क्वेश्चन और कर लेते हैं इसी टाइप का, ताकि और भी अच्छे से समझ में आ जाए। तो ये क्वेश्चन हो रहा है टू एक्स नीचे थ्री इक्वल्स टू एटीन, ठीक है। तो अब वो क्या नाम एक तरीके से करते हैं सिंपल वाले से। तो क्या ये यहाँ थ्री है, यहाँ क्या देखो नीचे है नहीं डिवाइड में, यहाँ किसमें जाएगा मल्टीप्लाई में। अभी बताया था ना डिवाइड नीचे है तो ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा, ऊपर है तो नीचे चला जाएगा। तो टू एक्स इक्वल्स टू, ये इसको मैं थ्री को लेके जा रहा हूँ, एटीन मल्टीप्लाई थ्री हो गया। अब ये क्या है नीचे, ये मल्टीप्लाई में है तो ये नीचे डिवाइड में, यानी नीचे चला जाएगा, यानी eighteen into three divide by two, तो टू वन जा टू, टू नाइन जा एटीन, नाइन थ्री जा कितना होता है हमारे पास twenty seven. So this is the answer. I think समझ में आपको आ गया होगा। तो क्या समझ में आया, इसमें चार चीज़ देखने वाली है। इस अगर लेफ्ट हैंड साइड में, अगर लेफ्ट हैंड साइड में प्लस में है तो यहाँ माइनस में, यहाँ माइनस में है तो प्लस में, यहाँ मल्टीप्लाई में है तो डिवाइड में यानी नीचे चला जाएगा, और अगर डिवाइड में या नीचे है तो कहाँ चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा। बस ये बात आपको ध्यान रखनी है, आपका हर एक क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है। अब ये वाला पार्ट करके देखते हैं हम लोग, ट्राई करते हैं, ठीक है। So seven x minus nine equals to sixteen. पहले जो है ना इस एक्स के आसपास जो उनको हटा दो, तो ये माइनस का है, क्या है ये माइनस का है, तो यहाँ जाकर किसका हो जाएगा प्लस का, सेवन एक्स। तो कितना हो गया भाई इसका ट्वेंटी फाइव। ये मल्टीप्लाई में है तो इधर आकर किसका हो जाएगा, इस ट्वेंटी फाइव के नीचे यानी डिवाइड में आ जाएगा। ये आंसर आ गया। बस सिंपल, कुछ भी नहीं करना, बस वो चार चीज़ों पे काम करना है। प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस, मल्टीप्लाई है तो डिवाइड, डिवाइड है तो मल्टीप्लाई, बस, और कोई चीज़ पे काम नहीं करना है। ऐसे ही आप इसको भी ट्राई कर सकते हो। तो कैसे करोगे वो देख लेते हैं फटाफट एक बार जल्दी जल्दी से, फिर हम इसको ख़त्म करते हैं। X by three plus one seven by fifteen. तो सबसे पहले प्लस वन है, इसको यहाँ ले जाओ, तो प्लस वन को यहाँ लेगा तो कितना हो गया माइनस का वन, नीचे क्या है, कुछ नहीं वन। तो याद करो कैसे करते थे हम लोग, एलसीएम लेते थे, फिफ्टीन आया, फिफ्टीन को फिफ्टीन से डिवाइड करो, कितना आया, वन आएगा। जो आएगा उसको इसके ऊपर वाले से क्या करो, मल्टीप्लाई, तो वन को सेवन से मल्टीप्लाई करो, आएगा सेवन। अब वन को डिवाइड करो फिफ्टीन से तो कितना आएगा, फिफ्टीन ही आएगा। जो भी आया आंसर उसको ऊपर वाले से क्या कर देते थे हम लोग, मल्टीप्लाई, तो क्या कर दो मल्टीप्लाई, तो कितना आ गया, फिफ्टीन हो गया। अब मैं इसको रफ कर रहा हूँ सभी को, क्योंकि ये बस समझाने के लिए है, नहीं करना है नोटबुक में आपको। एक्स बाई थ्री, अभी क्या है, सेवन में से सेवन में से फिफ्टीन गया तो कितना बचेगा भाई बताओ, एट बचेगा। अब देखो साइन किसका बढ़ेगा, नेगेटिव आएगा, याद करो इंटीजर्स को, माइनस कर दिया, बढ़ेगा साइन नेगेटिव, नीचे क्या आ गया फिफ्टीन। समझ में आ गई इतनी बात। ये क्या है, नीचे है, डिवाइड में है, तो ये कहाँ चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा, तो ऊपर चला जाएगा तो बस देखते हैं x equals to minus eight by fifteen, और ये नीचे था कहाँ चला गया, ऊपर चला गया, तो यहाँ नीचे कुछ नहीं तो वन है, पता ही आपको, तो थ्री वन जा थ्री फाइव, क्या आंसर आ गया, minus eight by five is a answer of this question. समझ में आ गया होगा मेरे हिसाब से तो, ठीक है। तो ये थे हमारे पास एक्सरसाइज 2.1। नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करेंगे, एक्सरसाइज 2.2, वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। So thank you for watching, enjoy the math.